बाई एलेक्शन को लेकर पहली बार मायावती भी एक्टिव नज़र आ रही है आज पाजी संगचन की एहम बैठक लखनव में हो रही है दस सीटों पर उपचुनाव के लिए ये मंधन होगा बूत से लेकर मंडल लेवल तक सीनियर से लेकर छोड़े वरकर्स को बैठक में इ हर्याणा में चुनाव दंगल को लेकर भी बीएफ़ अपके रणेती तयार करेगी मायावती उपचुनाव को लेकर अब एक्टिव दिखाई दे रही है आज जो मीटिंग बुलाए गई है जिसके शिरवात हो चुकी है मंधन बूत लेवल के सभी सीनियर नेताओं को और मीटिंग में बुलाए गया है यूपी से लेकर हर्याना तक में पार्टि के रणेती क्या रहने वाली है इस से लेकर आज चर्चा इस मीटिंग में चल रही है मिशन उप्चिनाफ पर मायावती का दाव क्या हो सकता है हाला कि बहुजन समाज पार्टी बहुत ज़्यादा ग्राउंड पर एक्टिव नसर नहीं आ रही है ना कोई रैली होना ना कोई पद्यात्रा होना ना कोई जनसमुए कत्रित करना ना ही कोई चौपाल जैसी परिफ्थिती ब्लॉक लेवल पर भी दिखाए दे रही है लेकिन इसके बावजूद अब चूंकि मीटिंग हो रही है मीटिंग के बाद अब रनीती क्या तयार की चाहेगी इस पर हमारी भी नसर रहेगी